एक बार नारत जी हनुमान जी पास आ गए अयुद्या में अयुद्या में हनुमान जी बैठे दरवाजे पर उसी समय नारत जी आ गए नारत जी बोले हनुमान जी जी बता एक बात बता तुम ज़्यादा भक्त हो या हम अनमान जी बोले अब हम क्या बता दें हम तो जो हैंसो हैं एक काम करो आपको जादा ही पूछने का सौक है भगवान विश्णू के पास क्या भगवान विश्णू के पास एक डाइरी है उसमें भक्तों के नमर सहत नाम लिखे हैं जो जितना करीब का भक्त है उसका उतने ही न पर नाम लिखा हुआ है चैट करें आओ हम जादा मद्ध यह तो बढ़िया बाद नारफ जी भगवान विश्णू के पास गए जैसे ही गए जाकर के प्रणाम किया भगवान विश्णू ने कहा कहो नारफ जी कैसे आना हुआ विश्णू जी भूले महराद हमने सुना आपके पास भगतों का कोई रजश्टर है रजश्टर विश्णू भगवान बोले है तो नारफ जी बोले बोराना मानों तो हमें दिखा विश्णू भगवान बोले लो देख ले रजश्टर ओढ़ाया नारफ जी को दिया और जैसी फेज पलता तो पहला नाम नारफ जी का निकल पहले नंबर पर नाम मिलते ही गुमान में फूल गया नारज्जी बापस आउध्या में आये अनमान जी तो कलत भवन के बाहर स्री सीता राम सीता राम सीता राम नारजी आये है अन्मानजी जै हो, अन्मानजी जै तो ठीक है, गाय हो ऊपर, विष्णु भगमान के पास, आहां, गए है, गए है, जा निकला, जै बुले गोराना मानों, तो सही बताए, हाहां, बताओ, हमारा नाम को पहले नमबर पर तुम बलेक लिस्ट में हो, तुमारा नाम ही नहीं है, कंई रजश्टर में होने में भी नाम नहीं लीका हमने पूरे केãyच देख हमारे सम्मिले हम पहले नमबर तर उसमें हमको वहलाज जीमिले उसम्म को द्रूजी मिले नीराबाई मिली सबके नाम मिले तुम्हारा नाम नहीं है अनमान जी बोले नारज जी एक और बात बखाएं, आपने एक छोटी डायरी देखी, भगवान के पास एक रजस्टर है, एक मिनी डायरी भी है, वो चेक की, नारज जी बोले नहीं, हमने तो के बर रजस्टर भर चेक किया, जा वो मिनी डायरी चेक करो, हम नारज जी का दिमा लोग पड़ो जैसे नारग जी ने लियो जैसे पेज पलताया पहला नाम हनमान जी का नारग जी बोले हमें मामला समझ में नहीं आया भगमान जी बोले उस वाले रजस्टर में पहला हमारा नाम मिनी बाली डायरी में पहले हनमान जी का नम हमें मामला समझ में नहीं आया भग झाल झाल